नवस्कार दोस्तों स्वागते आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चेनल में और दोस्तों आज की इस वीडियो में बहुती इंफोर्मेटिव जानकारी लेकर आपके लिए हम फिर हाजी रहें दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं कि दाल हमारे स्वास्त को ठीक रखने के हिसाब से कितनी ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है जी आँ दोस्तों सभी दालों में प्रोटीन बहुती ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको मूंग डाल के ऐसे घटक बताने वाले हैं ऐसे फाइदे बताने वाले हैं जो शायद आज से पेले आपने नहीं सुने होंगे जी यां दोस्तो एक हेल्थ की जानकारी होने के लिए मूंग की डाल की जानकारी भी आपको होना काफी जरूरी है इसकी ऐसी ऐसी विशेज बाते आज की इस वीडियो में आपको बताई जा रही है जो शायद आपने नहीं सुनी होगी तो चलिए डाल जानते हैं के मूंग की डाल हमारी सिहत के लिया से इतनी जदा स्ट्रोंग ताकतवर और प्रोटीन से भरपूर क्यों होती है और क्या इसकी ऐसी कुछ खासियते होती है जिसकी वज़े से हमें मूंग की डाल खानी चाहिए दोस्तों सबसे पहले मूंग की डाल का इंट्रोड़क्शन थोड़ा सा दे देते हैं दोस्तों मूंग की डाल दो प्रकार की होती है एक होती है पीली डाल और एक होती है हरी डाल दोस्तो पीली मूंग की जो दाल होती है वो धुली हुई और छिलके के बगेर होती है यानि की बिना छिलके के होती है जब कि हरी वाली मूंग की दाल छिलकों के समयत होती है हरी मूंग दाल को साबुत मूंग भी कहा जाता है मूंग की दाल को खाने के अलावा इसका हलवा बना कर भी खाया जाता है मूंग की दाल खाने में जितनी स्वादिश्ट लगती है सेहत के नज़रिये से भी यह उतनी ही ज़्यादा फाइदे मन्द होती है दोस्तों जहां तक बात आती है इसके प्रोटीन से रिलेटेड इन्फोर्मेशन की तो मूंग की दाल में 50 प्रतीशत तक प्रोटीन होता है जी हाँ इसमें फाइबर और कार्बो हाइडर भी भरपूर मातरा में पाए जाता है इसके अलवा मूंग की दाल में विटामिन्स फासफोरस और मिनरल्स काफी मातरा में पाए जाते हैं तो चलिए दोस्तों अब आपको बताते हैं इसके उन फाइदों को जो शायद आप नहीं जानते होंगे किस किस लिया से यह दाल इतनी स्ट्रोंग मानी जाती है दोस्तों मूंग की दाल शरीर में ताकत को बेदा करती है इस लिए बिमार लोगों को मूंग की दाल खाने की डॉक्टर सला देते हैं मूंग की दाल का सेवन करने से मरीजों को बहुत जल्दी फाइदा होता है अगर कोई व्यक्ती आईरन की कमी से जूझ रहा है यानि कि उसको आइरन की कमी हो गई है तो उसे अपने भोजन में मूंग की डाल को जरूर शामिल करना चाहिए क्योंकि यह शरीर की कमजोरी को दूर करता है और शरीर को हश्ट पुष्ट बनाता है दोस्तों, मूंग की डाल पचने में भी बहुत आसान होती है इसलिए आसे पेट के लिए काफी लाबकारी मानी जाती है कबजी की समस्या से परिशान हुए लोगों को मूंकी दाल में बनी खीचडी जरूर खाने चाहिए इससे पेट उनका सही रहेगा पीली मूंक दाल में फाइबर, प्रोटेन, आईरन बहुती बड़िया मातरा में मौझूद होते हैं यह दाल दूसरी दालों के मकाबले ज़्यादा हलकी होती है इसलिए इसे आप बड़ी ही आसानी के साथ हजम भी कर सकते हैं दोस्तों मौंकी दाल का पाउडर पानी में मिला कर मालिश करें इससे ज़्यादा पसीना आने वाली जो प्रोब्लम होती है जो एक कोमन सी प्रोब्लम है अधिकतर लोगों को इस प्रोब्लम का सामना करना पड़ता है तो इस खास करके ज़्यादा पसीदा आने पर आप इस तरह का उपाई कर सकते हैं इसके लिए मूंकी दाल को आपको क्या करना है कि हलका सा थोड़ा सा गरम कर लेना है और उसके बाद इस दाल को पीस लेना है फिर ये जो powder मिलेगा हमें उसमें थोड़ा सा पानी मिलाकर एक लेप तयार करना है और पूरी शरीर पर इस लेप को लगाना है दोस्तो इस लेप को लगाने पर शरीर से ज़्यादा पशीना आना कम हो जाता है इसके लावा अगर आपको वजन कम करने की चाहत रखते हैं तो उसमें किस प्रकार से इसका उप्योग किया जाता है चली जानते हैं दोस्तो एक कप पकाई गई मौंग दाल में सो से भी कम कैलरी होती है इस दाल में पोटेशियम, केलशियम, विटामिन, बीव कॉम्पलेक्स होता है लेकिन फेट की जांतक बात आती है वो इसमें न के बराबर पाये जाता है इसके सेवन से पेट बराबरा मेसुस होता है और आपको लंबे समय तक भूख नहीं लगती है तो जो लोग डायेटिंग की सोच रहे हैं वो इसको खा सकते हैं क्योंकि इसको खाने से वो एक तो ओवरेटिंग से बचेंगे दूसरी बात यह उनका वजन भी कम करने में काफी हद तक शक्षम होती है दोस्तो रात को रोटी के साथ मूंकी डाल को खाना चाहिए इससे आपको धेर सारे पोशक तत्वी भी प्राप्त होंगे और वजन कम करने में आपको काफी हैद मिलेगी इसके लावा दोस्तो मूंकी डाल में फाइबर होता है जो शरीर से क्या करता है फाल तो जो कोलेश्टोल अगर जमा हो रहा है तो उसको कम करेगा जो लोग कोलेश्टोल को कम करना चाहते हैं उनके लिए भी ये काफी लाजवाब दाल मानी जाती है दोस्तो बच्चों के लिए काफी फाइदे मन्द होती है जिसे मूंग की डाल के सेवन से आसानी के साथ पूरा किया जा सकता है इसलिए बच्चों को मूंग की डाल आप जरूर खिलाए दोस्तो इसकिन के लिए हसे भी ये डाल काफी जादा फाइदे मन्द होती है जी हाँ मूंग की डाल एक ऐसी डाल है दोस्तो जो health problems को तो दूर करती ही है शरीक की कमजूरियों को भी दूर करती है लेकिन इसके अलावा ये skin related problems की बहुत सरी ऐसी problem से जिनको दूर करने में भी ये काफी ज़्यादा सायक होती है मूंग की डाल को खाने से आप skin cancer जैसी खतरनाग जो बीमारी है उससे भी बस सकते है जब आप धूप में जाते हैं तो सूरज की ultraviolet current और pollution की वज़े से free radical cells आपकी skin में प्रवेश कर जाते हैं एंटर कर जाते हैं जिससे आपकी skin damage उने लगती है तो दोस्तो मूंग की डाल में एंटी उक्सिडेंट पाये जाते हैं जो की in free radical cells से लटते हैं और आपको skin cancer होने से बचाने में आपकी काफी help करते हैं दोस्तो मूंग डाल के 7 से blood pressure भी control में रहता है ये sodium के प्रभाव को कम कर देता है जिससे blood pressure ज्यादा नहीं बढ़ता दिल के मरीजों को मूंग की डाल जरूर खानी चाहिए ये दिल के लिए काफी healthy डाल मानी जाती है इसके लावा एक खास problem जो की दाथ, खाज, खुजली होती है उसमें भी ये काफी effective होती है इसमें आपको छिलके वाली मूंग डाल को थोड़ा सा पेले तो पीस लेना है फिर इसके बद इसका लेब बनाकर दाथ, खाज, खुजली वाली जगे पर आपको simply apply करना है इससे आपको काफी जदा relief मिलेगा और दाथ, खाज, खुली वाली problem से आपको छुटकरा मिल जाएगा तो दोस्तो देखा आपने ना सिर्फ health के लिया से कितने प्रकार के सिन उसके भी हम कर सकते हैं और कितनी प्रकार की problems को मूं की डाल हमसे दूर करती है और हमारे शरीर को स्वस्त और तंद्रूस्त बना कर रखती है तो हे ना दोस्तो ये डाल कमाल की तो ये ही थे इसके कुछ खास गुण और इसकी प्रोपर जानकारी उमिद करता हूं दोस्तो आपको मेरी ये वीडियो और जानकारी पसंद आई होगी अगर वीडियो अच्छे लगती है दोस्तो आपको तो इस वीडियो को लाइक करें और लोगों को भी शेयर करें जिनको मुंकिल दाल की प्रोपर जानकारी चाहिए होती है ताकि वो भी इस जानकारी को सुन पाएं और उनको जिन जानकारी की जरूरत है उसको पूरा कर पाएं तो दोस्तों यही थी हमारी आज की जानकारी वीडियो को लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जो दबा दीजिए धन्यवाद दोस्तों